आज बनाएंगे इस मौसम का राजा भुटा एक नई और यूनीक तरीके से जो शायद ही आपने कभी इस तरीके से बना के ट्रायक रहा होगा यह भुटा बनाने का तरीका बेहती था यूनीक और मज़ेदार है इतनी अच्छे तरीके से भुटा सिक्के तयार होता है आप एक बार इस recipe को बना लेंगे आपको बार-बार इस मौसम में भुट्टा खाने का मन कर जाएगा दोस्तो इस recipe के लिए हमने लगबग दो भुट्टे ले लेने हैं और एकदम पके हुए बड़िया तयार भुट्टे होने चाहिए और एकदम fresh होने चाहिए यह नहीं कि यह 10-15 दिन पुराने हो इन भुट्टों को आप फटा-फट से छील लेजिए एकदम fresh आपको greeniness दिख रही है कि कितने fresh भुट्टा हमने आज निकाला है तो इस भुट्टे को आपको रखना है और इस भुट्टे को फटा-फट से छील लेने हैं दोनों के दोनों भुट्टे एकदम fresh हैं और अभी आपको दिखेगा कि इसके जो कॉन्स वाले grains है यलो कलर कितना डीप अच्छा कलर दिख रहा है बस ऐसे ही आपको दोनों के दोनों भुट्टे चिलके तयार कर लेने हैं जैसे हमने कर लिए हैं अब दोस्तों आ जो भुट्टे हैं इनको आदे आदे और टुकडों में काटने वाला हूं क्योंकि जो भुट्टा है हमारा बेहती तता लंबा और फ्रेश है और इतना बड़ा भुट्टा तो जिस तरीके से हम करने वाले हैं शाद आएगा नहीं इसलिए हमने इसको दो टुकडों में थोड़ा सा नमक थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर थोड़ी सी हल्दी थोड़ा सा गरम मसाला थोड़ा सा काला नमक जो भी आपको पसंद आ रहा हो मसालों में आप वह वह चीज़े इसमें एड़ कर सकते हैं हम इसमें थोड़ा सा धनिया पाउडर भी आड़ करेंगे ले उसके बाद जो अभी हमने मिश्रन तयार करा है उसका इस्तमाल करना हम शुरू करेंगे तो जो भुट्टा है वह हमने एक तो हाफ कर दिया है तो चलिए जट पट दूसरे वाला भुट्टा भी के हाफ कर लेते हैं उसके बाद जोस्तों जो हमने मिश्रन तयार करा है उसकी जट पट कोटिंग लगानी शुरू करते हैं तो इनको चारों को साइड में करते हैं बीच में वो कोटिंग का समान ले आते हैं देशीगी से जो अर्मसालों से बनाया और एक एक बड़िया बढ़ दोस्तों उसके बाद हम क्या करेंगे इन भुटो को एक फॉयल में अच्छे से प्रॉपर्ली रैप कर देंगे तो चलिए फॉयल भी ले आते हैं और इनको फटाफट से रैप करना भी शुरू कर लेते हैं क्योंकि तीनों पर अच्छे से मसाला लग चुका है तो आपको तीन भुटे बस जटपट से रैप कर लेते हैं यह होगे दूसरा रैप और अब शुरू करते हैं तीसरे रैप को यह लिजए तो चलिए दोस्तों यह तीनों के तीनों अच्छे से भुटे रैप हो गए हैं तो आप भड़ लेते हैं अपनी कडाई की तरफ फटा-फट से क्यों इसमें हमारे तीनों के तीनों भुट्टे डाल देता हूँ मैं और उसके बाद दोस्तों हलका सा सिकने देता हूँ और उसके बाद इसको ढपके भी पकाऊँगा और घुमा घुमा के भी पकाऊँगा तो चलिए पटा फट से इसको ढखता हूँ लगबक तीन से चार मिनट के लिए और फिर इसे दूसरी साइट से से शेक लूँगा तो देखते हैं अब स्टीम कितनी अच्छी बन चुकी है अभी इसकी साइड को परलटने के लिए इसको हटाते हैं दोस्तों और इनको भी गुमा लेते हैं देखिए ये भुटा एक तरफ से तो अच्छे से सिक के तयार है अब दूसी तरफ से भी सिक जाए इसलिए हमने थोड़ी से मेहनत कर लिए चिम्टे की मदद से इसे खुमा लिया है ऐसे ही आपको करते रहना है भुटो को लगबग तीन से चार बार चार से पांच बार जब तक आपका भुटा अच्छे से सिक के तयार नहीं हो जाता है क्योंकि जब तक भुटा अच्छे से सिखेगा नहीं यह चली अच्छे से सिखेगी नहीं हमें मजा नहीं आने वाला है तो चलिए एक बार फिर से इसे बदल लेते हैं साइड को ऐसे ही गोल-गोल गुमाते रहें रोटेट करते रहें हर तरफ से पकाते रहें लगता है मुझे अब यह भुटा ठीक ठाक पक चुका है थोड़ी सी साइड और घुमा लेंगे और उसके बाद जट पट इनको बाहर निकाल लेंगे हलका सा एक बार मैं फाइनल इसे डख्यो और पकाने वाला हूँ ता कि कहीं से अगर कोई कमी रह गई हो तो वहाँ भी इसको अच्छे से पका दे तो चलिए दोस्तों इसको हटा लेते हैं ढकन को और हमारे जो भुटे हैं वो लगभख सिक्के तयार हो चुके हैं तो इन्हें फटा फट से एक प्लेट में निकाल लेते हैं और हलका ठंडा होने की वेट कर लेते हैं और जो चोथा भुटा हमने संबाल के रखा था उसका भी एक आपको युनीक तरीका बता देते हैं उस चोथे भुटे को पकाने के लिए हम क्या करेंगे गैस पे एक स्टेंड रखते हैं और ऐसे ही डिरेक्ट पका लेते हैं यह भी जटपट बढ़िया से पक्के तयार हो जाएगा देखिए यह हमारा चोथा टुकडा भी हमने ऐसी कोटिंग करके अच्छे से इसको घुमा लेंगे चिम्टे की मदद से यहाँ पर यह बहुत ही जल्दी पक्के तयार हो जाता है और उसमें जो हमने पहले तरीका करा उसमें थोड़ी सी एक अलग सी प्रिप्रेशन है अलग सा स्वाद आता है इसका स्वाद थोड़ा अलग है उसका स्वाद थोड़ा यूनीक है बस इसको भी आप ऐसे अच्छे से पका सकते हैं लगता है वो भुट्टे भी थोड़े से ठंडे हो गए होंगे तो जटपट इसे पकाने के बाद उन्हें खोलने चलते हैं तो एक तरीका आप इसे भी फॉलो कर सकते हैं ये भी अगर आपको पसंदो आपकी पर्सनल चोईस है जो चोईस आपको पसंदो उसे फॉलो कर लीज और हम अब फटा-फट से वो भुट्टे भी खोल लेते हैं और उनकी भी देख लेते हैं कि क्या स्टेटस है पकने का तो इस गैस को कर लेते हैं बन और ये जो स्वाधिष्ट भुट्टा है अब बन के हो चुका है लगबगता है यार और इसके बाद हम इसके उपर एक ले कर लेते हैं खोल लेते हैं और फिर ये सारे के सारे भुट्टे मिर को खाने का इंतजार नहीं हो रहा है दोस्तों मुझे बहुत देज भूख लगी है मन कर रहा है बस इन्हें खा जाओं लेकिन इनके उपर मैं एक लेमन की जबरदस्त कोटिंग करने वाला हूं जिससे इसके स्वाद में चार चांद लग जाएंगे तो चलिए दोस्तों ये हमारा भुट्टा बहुत ही बढ़िया से सिक्के तयार हो चुका है और अब फटा फट से जटपट से आपको जैसे ही पसंदो वैसे खा लिजिए आपका भुट्टा अगर सिल्वर फॉयल में अच्छे से प यार हो गया है निम्भू रगड़ा और बस फटा फट से गप करके खा लिया तो चलिए दोस्तों मेरे से वेट नहीं हो रहा है में को लग रही है बहुत ज़्यादा भूख ही से देख के मैं तो इसे कप करके खाने वाला हूं तो आप भी अगर आपको यह वीडियो पसंद आप ज़रू शेर करें